नमस्कार दोस्तों तो इस वीडियो में तीन ब्रेकिंग न्यूज़ डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले डिस्कस जो होगा वो मर्जर है कंपनीज का, वो डिस्कस होगा। साथ ही साथ मर्जर के अलावा 500 मिलियन डॉलर जो कंपनी को मिलने वाले हैं वो भी डिस्कस होंगे। ईडी ने अरेस्ट किया है, वो भी डिस्कशन इसी में होगा। और कोटक बैंक के सीईओ ने रिजाइन कर दिया है, वो भी इसी वीडियो में डिस्कस होगा। तो चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब वाला बटन और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लाइक प्लीज कीजिएगा। तो उदय कोटक जी ने रिजाइन कर दिया तीन महीने पहले। उन्हें एक्चुअली में दिसंबर में रिजाइन करना था, दिसंबर के राउंड, तो उन्होंने तीन महीने पहले रिजाइन कर दिया और दो नए नाम भी आरबीआई को भेज दिए गए हैं उनकी तरफ से। तो अब ध्यान रखिए, कोटक बैंक में अब मंडे के दिन देखना होगा कि क्या निकल के आता है, मार्केट कैसे रिएक्ट करता है इस बात को लेके। मार्केट नेगेटिव भी हो सकता है, ये याद रखिएगा। दूसरा, यूके में जो टाटा स्टील की सब्सिडरी है उसको करीबन करीबन 500 मिलियन डॉलर मिल सकते हैं गवर्नमेंट से। अभी ये सोर्सेज के हवाले से, स्काई के हवाले से खबर है, कंफर्म नहीं है, पर 5000 करोड़ के करीब का ये अमाउंट हो सकता है अगर मिलेगा तो। और साथ ही साथ विस्तारा और एयर इंडिया का मर्जर होने जा रहा है, उसको अप्रूवल मिल गया है। जेट एयरवेज को नुकसान होगा, इंडिगो को नुकसान होगा, याद रखिएगा, दोनों को नुकसान होने वाला, इसको लेके आगे ध्यान रखिएगा। तो फायदा किसको होगा? टाटा स्टील को। खबर अगर सच्ची साबित हुई तो फायदा होगा। देखिए सोर्सेज की तरफ से है, अभी कोई कहीं से रिजेक्शन नहीं आया। एक सौ सत्ताईस पे चल रहा है। लॉन्ग टर्म में ऑब्वियसली अच्छा स्टॉक है, टाटा के स्टॉक लगभग सारे के सारे ऑब्वियसली अच्छे हैं, बट हाँ ये एक पॉजिटिव खबर निकल के आ रही है। मार्केट देखते हैं मंडे को कैसे रिएक्ट करता है। कोई बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, ये याद रखिएगा। अगला, ईडी ने अरेस्ट कर लिया जेट एयरवेज के फाउंडर को, जिनका नाम, जिनका केस था एक्चुअली में केनरा बैंक के अंदर। जेट एयरवेज वैसे भी देखिए पचहत्तर परसेंट लॉस कर चुका है अपनी सारी वैल्यू को, तो प्लीज़ इसमें केयरफुल रहिएगा। धन्यवाद।